Slide if possible. So आज एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन, सूचना, डेटा हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं और ये एक बहुत बड़ी स्टडी हुई है। चौबीस हज़ार लगभग इसमें पार्टिसिपेंट सम्मिलित हैं। उन ज़िलों में जाके सैंपल्स को कलेक्ट किया गया, इंफॉर्मेशन कलेक्ट की गई और मेरा अंदाज़ा है कि ये शायद दुनिया का सबसे बड़ा सीरो एपिडेमियोलॉजिकल सर्वे है कोविड के परिप्रेक्ष्य में। तो इसका महत्व हमारे लिए सबसे पहले तो ये है कि इस तरह की नॉलेज, इस तरह की इंफॉर्मेशन हमारे कोविड की रिस्पांस को, देश की जो स्ट्रैटेजी है उसको ये फाइन ट्यून करती है। साइंस हमें कोविड को रिस्पॉन्ड करने के लिए, कोविड को जीतने के लिए जो हमें गाइड करता है वो हमारा, हमारी स्ट्रैटेजी का एक केंद्र बिंदु है और ये उसी श्रृंखला में एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्टडी आपके सामने प्रस्तुत की गई है। इससे जो उभर के आता है वो ये है, जैसे डॉक्टर भार्गव ने क्लियरली कहा कि इन ज़िलों में देखा जाए तो एक परसेंट से लेस पॉपुलेशन, पॉइंट सेवन थ्री पॉपुलेशन में कोविड का प्रकोप अभी तक हुआ है। आपको ये भी एम्फेसाइज करना चाहूँगा कि ये जो रिज़ल्ट हम देख रहे हैं ये 30 अप्रैल के लगभग जो स्थिति है वो उसको दर्शाते हैं ये, क्योंकि ये स्टडी जो करी गई वो थर्ड वीक ऑफ मई में करी गई मोस्टली और 15 दिन लगते हैं एंटीबॉडी को आने के लिए। तो जो स्थिति दिखाई दे रही है ब्रॉडली वो हम कह सकते हैं कि लगभग पाँच हफ्ते लॉकडाउन के बाद की जो स्थिति है, पाँच साढ़े पाँच हफ्ते की, वो हम आज देख रहे हैं। तो कम से कम उस स्टेज पे देखें अगर तो इसका जो प्रकोप है हमारे देश में, इन ज़िलों में लेस देन वन परसेंट पॉपुलेशन में आया है। इतने बड़े देश में इतने लेवल पे इस पैंडेमिक को देश ने रखा, ये अपने आप में एक बहुत इम्पॉर्टेंट अचीवमेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। क्योंकि जिस तरह से ये वायरस फैलता है, जो वायरस की मंशा है वो बहुत फास्ट स्प्रेड होता है और उसके बारे में जितना भी हम जानते हैं यही कह सकते हैं कि इस डेटा के बेस के ऊपर कि इसको इस लेवल तक सप्रेस रखा है, इस लेवल पे ये पेंडेमिक हमारे देश में अभी तक मौजूद है तीस अप्रैल की दृष्टि से, तो ये एक बहुत बड़ी बात है। इसके साथ ही जो दूसरी बहुत बड़ी बात उभर के आ रही है, और सिर्फ इस डेटा से नहीं आती, वो जो डेटा हेल्थ मिनिस्ट्री आपके साथ साझा करते हैं वो ये है कि मोर्टेलिटी रेट जो है देश में इस पेंडेमिक की वजह से वो क्लियरली लो है और ये खुशकिस्मती की भी बात है और ये भी एक तसल्ली देता है कि अगर हम इस पेंडेमिक में लो मोर्टेलिटी को रखते रखते निकल जाएंगे, बच जाएंगे, तो ये एक देश के लिए बड़ी अचीवमेंट होगी। और इनफैक्ट किसी भी महामारी में और भी कई गोल होते हैं, लेकिन सबसे सेंट्रल जो गोल होता है वो यही होता है कि जो लॉस ऑफ लाइफ है वो मिनिमम हो। तो इस स्टडी से ये भी दर्शाया गया है कि मोर्टेलिटी लो है और यही डेटा लव आपसे साझा करते रहते हैं कि हमारे देश का जो मोर्टेलिटी रेट है, और इनफैक्ट ये भी इम्पॉर्टेंट बात है कि वो इम्प्रूव फर्दर हो रहा है। अगर आप कंफर्म केसेस की मोर्टेलिटी का डेटा देखते हैं, जैसे 15 मई को three point, three point three percent है, आज हम इसको कंसिस्टेंटली 2.8% देखते हैं। तो और वैसे भी जो प्रदेशों से जो खबर आती है उसको अगर डेटा को देखें तो कंसिस्टेंटली हम मोर्टेलिटी को नीचे रखने में सब इसमें सक्सेसफुल हुए हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। ये तो इन्फॉर्मेशन जो हमारे सामने आ रही है। इसका दूसरा पहलू डॉक्टर भार्गव ने बड़े क्लियर तरीके से पहली लाइन में लिखा है और वो ये है कि अगर हम इस स्टेज पे थे 30 अप्रैल को और अभी भी हम अर्ली स्टेज में हैं, तो हमारी पॉपुलेशन अभी भी ससेप्टेबल है। इसका मतलब कि ये वायरस जो देश में है, मौजूद है, इसमें कोई डाउट नहीं है, इसको हमने कंटेन किया है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, लेकिन ये ससेप्टेबल पॉपुलेशन होने की वजह से ये ससेप्टेबल लोगों को हम सबको पकड़ेगा। तो दूसरा पहलू इससे उजागर ये होता है कि जो हम मेहनत कर रहे हैं कलेक्टिवली, सोशल डिस्टेंसिंग की बात है, मास्क पहनने की बात है, बुजुर्गों को बचाने की बात है, हाइजीन की बात है, और जो बीमार होते हैं उनकी अर्ली केयर सीकिंग और appropriate and quick management, effective treatment और टाइमली टेस्टिंग होना, वो सब जो है उसका जो हमारा एफर्ट है वो कम होना तो एक बात है, उसको हमें बहुत गुना तक ऊपर लेके जाना होगा, क्योंकि आगे ये लड़ाई अभी चलेगी, महीनों तक चलेगी जैसे हमें दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी तक इसमें हम सक्सेसफुल हुए हैं बहुत हद तक हैं, प्रॉब्लम्स हैं कुछ एरियाज़ में जहाँ पे कि वायरस का स्प्रेड ज़्यादा हुआ, वो जोन्स हैं, आप सब जानते हैं और उसको फेस किया जा रहा है। लेकिन हम सबके लिए एक मैसेज है इस स्टडी में, इस अध्ययन में, वो ये है कि अब लो हैं, बचे हुए हैं, हम सप्रेस करके दिखा चुके हैं, लेकिन आगे ये वायरस आ सकता है, हम ससेप्टेबल हैं, इसलिए हमें अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने देश के लिए वो स्टेप लेते रहना है जिनका कि बार-बार जिक्र आप सबने भी आगे बढ़ाया है और इस मंच से भी आप सुनते गए हैं। और उस उपलक्ष्य में एक जिम्मेवारी सरकार की तरफ और आ जाती है, और वो है कि जो हमारे एफर्ट्स एट कंटेनमेंट है, जो एपिडेमियोलॉजिकल एक्टिविटी जो लॉन्च करी जाती है, डिजीज़ कंट्रोल के जो एफर्ट किए जाते हैं, और इसी तरह से जो हेल्थ सिस्टम को सशक्त करके तैयारी करते हैं कि देखभाल की जा सके अगर ज़रूरत पड़ती है अस्पताल में। तो हमें उसको भी और भी सशक्त करना है, जो ट्रेस करना है, इवेलुएट करना है, टेस्ट करना है, आइसोलेट करना है, क्वारंटाइन, ये जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं डिजीज़ कंट्रोल के, उनको हमें पकड़ के आगे लेके जाना है और इसी उम्मीद के साथ हम आगे बढ़ेंगे सब। और इस स्टडी ने हमारा रास्ता सशक्त किया है, हमें हौसला भी दिया है, हमें कॉन्फिडेंस भी दिया है और इसके बेस के ऊपर जो आगे स्टेप होने चाहिए वो लिए जाएंगे, उनका कार्यान्वित किया जाएगा। लेकिन हम सबके लिए दो मैसेज आए हैं, ठीक तरह से काफ़ी हद तक कंट्रोल में रहा और वो बहुत बड़ी बात है इतने बड़े देश के लिए। और आगे भी हमें सबको चौकन्ने रहना है और मिलके इस लड़ाई को जीतना है। धन्यवाद।
धन्यवाद sir. Uh, sir, we have got some online questions. Uh, shall I start with the question, sir? Uh, there is one question which has come from India Today. It says, there is a heightened debate around the term community transmission. How does the government respond to it?